जय काल भैरव जय गोरा। मैं तांत्रिक दैत्य आप सबके लिए एक नई वीडियो लाया हूँ। आज की वीडियो बहुत ज़रूरी है। आज की वीडियो जो है यह है PAIMON के ऊपर। PAIMON शैतान का राजा, the king of Lucifer, the Paimon king of Lucifer. आखिर PAIMON कौन है, ये क्या करता है, इसके क्या काम हैं, ये किस प्रकार दुनिया को संचालित करता है। शैतान का सबसे बड़ा वजीर PAIMON डेमोन। <clears throat> ये एक devil है। ये शैतान का जो भी हुक्म होता है उसे दुनिया भी में आकर बजाता है। दुनिया के अंदर इसका काम है, शैतान के जितने भी हुक्म होते हैं, जितने भी शैतान के आदेश होते हैं, उन सबको लागू कराने का काम सिर्फ PAIMON करता है। PAIMON एक वजीर है, एक राजा है। नरक का आठवां राजा भी इसे कहा जाता है। धरती पर रहने वाला सबसे बड़ा devil, धरती और आसमानों के बीच में बनाई गई एक जगह जिसमें शैतान रहता है। शैतान जो अंधेरों का राजा है और रोशनी में खिलता है। PAIMON उसका एक वजीर है। इसके बहुत सारे काम हैं। इसके पास बहुत सारी अद्भुत शक्तियाँ होती हैं। बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं PAIMON कौन है। ये सवाल वही पूछ सकते हैं जिन्होंने devil bible अर्थात शैतान के विषय में थोड़ा बहुत भी अध्ययन किया हो, वही जानते हैं PAIMON कौन होता है। <clears throat> तो पूरी जानकारी देंगे PAIMON कौन होता है। PAIMON नरक का आठवां राजा है और शैतान का सबसे बड़ा वजीर, the king of Lucifer is a Paimon. मैं शुरुआत करता हूँ, PAIMON किस प्रकार का कार्य कर सकता है। सबसे पहले जो है, PAIMON के पास अद्भुत प्रकार की शक्तियाँ होती हैं। PAIMON शैतान का एक वजीर है और शैतान ने PAIMON को बहुत सारी शक्तियाँ दी हैं। यदि कोई व्यक्ति मर जाए और उसका शरीर सुरक्षित हो और उसे मरे हुए एक या दो दिन हुए हो, उस स्थिति में PAIMON के पास ऐसी जादुई शक्तियां हैं कि वो उस इंसान को जिंदा कर सकता है। पहली चीज़ तो ये, PAIMON का जो शरीर है, PAIMON ने अपने अंदर लगभग 300 से ऊपर एंजल्स की जो आत्माएं होती हैं, देवताओं की जो आत्माएं होती हैं, उन्हें बंदी बना रखा है और उनसे काम लेता है। PAIMON के पास अनेकों प्रकार की शक्तियां होती हैं। ये अद्भुत शक्तियों का मालिक होता है। <clears throat> लूसीफर शैतान, the devil, devil जिसके ऊपर खुश हो जाता है उसके पास PAIMON को भेज देता है। कुछ लोग शैतान को सीधे अपनी आत्मा भेज देते हैं, यानी कि Illuminati को ज्वाइन कर लेते हैं। Illuminati एक ऐसा संगठन है जो शैतान की पूजा करता है, अर्थात शैतान की इबादत करता है। और इस पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा वर्चस्व अगर किसी का है तो Illuminati का है। Illuminati को संचालित करने का काम PAIMON के हाथों में दिया गया है, यानी कि शैतान जब भी कोई आदेश देता है उसे लागू कराने का काम सिर्फ PAIMON का होता है। हिंदी भाषा में इस प्रकार जानिए कि PAIMON एक प्रकार का ऐसा वजीर है जो इस धरती पर शैतान के हुक्म को बजाता है।
PAIMON एक सर्वशक्तिमान वजीर है। अगर कोई इंसान Illuminati ज्वाइन कर चुका है, Illuminati का सदस्य है, तो वो PAIMON को बुला सकता है। PAIMON को बुलाने का मार्ग क्या है? PAIMON एक वजीर है जो शैतान का वजीर है। शैतान के सारे हुक्म धरती के ऊपर ये बजाता है। PAIMON को बुलाने के लिए क्या करना चाहिए और PAIMON को बुलाकर हमें क्या फ़ायदा हो सकता है? यदि कोई भी इंसान, ऐसा भी इंसान PAIMON को बुला सकता है जिसने Illuminati ज्वाइन नहीं किया है, यानी कि वो Illuminati की सदस्यता नहीं रखता, उसके बावजूद भी वो अगर चाहे तो <clears throat> PAIMON को बुला सकता है। चाहे तो शैतान को अपनी आत्मा बेच सकता है, अन्यथा PAIMON को बुला सकता है। PAIMON के पास अनेकों प्रकार की शक्तियाँ होती हैं। ये किसी के साथ भी छल कर सकता है, अर्थात उसे भविष्य दिखा सकता है और ऐसे कालों की सैर करवा सकता है जिसका अनुभव वही व्यक्ति कर सकता है जो PAIMON को बुला लेता है। PAIMON मर चुके इंसान को जीवित कर सकता है। PAIMON के शरीर में लगभग 300 से अधिक एंजल्स की आत्माएं अर्थात स्पिरिट्स रहती हैं, जिन्हें वो बंदी बना के रखता है और समय पर उनसे काम लेता है। इतना सर्वशक्तिमान वजीर सिर्फ शैतान का ही हो सकता है। PAIMON को बुलाने के मार्ग क्या हैं? PAIMON को बुलाने के लिए सबसे पहले इसका एक सिंबल होता है, अर्थात इसका एक नक्शा होता है। हमारे जितने भी भारतीय लोग हैं, हिंदू लोग हैं, या अर्थात हमारे भारत में रहने वाले लोग हैं, या मुस्लिम लोग हैं, या ईसाई लोग हैं, बहुत कम लोग जानते हैं कि PAIMON कौन है, क्या है, क्या करता है। जितने भी लोग devil से इंस्पायर हैं, अर्थात शैतान के पीछे दौड़ते हैं, शैतान को पाना चाहते हैं, शैतान की सत्ता को अपने ऊपर लागू करना चाहते हैं, वो लोग जानते हैं PAIMON क्या है और PAIMON के पास किस प्रकार की शक्तियाँ होती हैं। जो लोग नहीं जानते उन्हें इस वीडियो के माध्यम से मैं बता रहा हूँ। तो अब आते हैं PAIMON को कैसे बुलाया जा सकता है। PAIMON को बुलाने के लिए इसका एक सिंबल होता है जो आप अब इस समय स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इस सिंबल को खून से बनाना पड़ता है। जो आदमी चाहता है PAIMON को बुलाना, उसे अपने खून से इस सिंबल को बनाना पड़ता है। इस सिंबल को बनाने के बाद उसे तीन सर बकरे के देने पड़ते हैं, अर्थात थ्री हेड ऑफ गोट्स, यानी कि तीन सर बकरी अर्थात या बकरे के देने पड़ते हैं। तीन बकरों की बलि और तीन सर काट के बकरों के सामने रखे जाते हैं। PAIMON को <clears throat> ये चीज़ बहुत पसंद आती है। उसके बाद उस इंसान को उस उन तीनों बकरों का जो खून होता है उसे इकट्ठा करना पड़ता है और उस, उस खून से उस व्यक्ति को स्नान करना पड़ता है। द ब्लड बाथ, खून से स्नान करने के बाद वह कुछ शब्द अर्थात कुछ ऐसे मंत्र जो devil bible के अंदर दिए गए हैं, गुप्त और रहस्यमयी मंत्र, कुछ शब्दों का उच्चारण करना पड़ता है। उसे कुछ ऐसे शब्दों को दोहराना पड़ता है। उसके बाद द PAIMON सामने आकर खड़ा हो जाता है। लेकिन PAIMON इंसान को बहुत तड़फाता है, मजबूर कर देता है। जब इंसान टूट जाता है उसके बाद ही जाकर वो सामने आकर खड़ा होता है। PAIMON इंसान के साथ क्या क्या कर सकता है? PAIMON किसी भी इंसान को अमीर बना सकता है, किसी भी इंसान को गरीब बना सकता है, किसी भी इंसान को ऐसी अद्भुत शक्तियाँ दे सकता है जिसका गुमान इंसान कर भी नहीं सकता।
इंसान किस PAIMON अगर चाहे तो किसी भी इंसान को रूप बदलने की शक्ति दे सकता है, भविष्य देखने की शक्ति दे सकता है, किसी भी इंसान के मन में क्या चल रहा है ये जानने की शक्ति दे सकता है, अर्थात किसी के मन में क्या चल रहा है उसे बदलने की भी शक्ति PAIMON दे सकता है। PAIMON जादुई शक्तियों का मालिक होता है। PAIMON को बुलाने का मैंने मार्ग बताया है, एक बार फिर से मैं दोहरा देता हूँ। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं, हम समझे नहीं, हमें समझ नहीं आया। इसके अंदर ना तो मैं वो शब्द बताऊंगा जिससे PAIMON को बुलाया जा सकता है। अगर तुम सोचो कि हम सब कुछ कर लेंगे उसके बाद PAIMON को बुला देंगे तो ये संभव नहीं है। Illuminati की सदस्यता हमारे पास है और भारत के अंदर ये हमारे पास जिम्मेवारी है। हम जिसे चाहें Illuminati ज्वाइन करा सकते हैं और जिसे हम मना कर देंगे उसके पास कोई अधिकार नहीं बचता, उसका तिरस्कार कर दिया जाता है। मैं एक तांत्रिक हूँ और दैत्यों का उपासक हूँ। यही कारण है कि शैतान ने हमें चुना है। शैतान की बहुत सारी बातों को फैलाना हमारा काम है। शैतान की जो बातें हैं वो लोगों तक पहुंचाना भी हमारा काम है। जो लोग शैतान की परस्तिश को अर्थात उसके राज्य को अपनाना चाहते हैं वो अपना सकते हैं, उनका स्वागत है। शैतान का वजीर PAIMON तुम्हें बहुत सारी शक्तियाँ दे सकता है, तुम्हें भविष्य देखने की शक्ति दे सकता है, तुम्हें धनवान बना सकता है, अर्थात निर्धन भी तुम्हें बना सकता है। तो इसे बुलाने का मार्ग हमने बता दिया है। इसका एक सिंबल होता है, एक निशान होता है जो स्क्रीन पे चल रहा होगा, वो अपने खून से उस व्यक्ति को बनाना पड़ता है जो PAIMON को बुलाना चाहता है। तीन बकरी या बकरों के सर काट के उनकी बलि देनी पड़ती है और उसके बाद उनका खून इकट्ठा करके किसी बर्तन या टब के अंदर उस खून से स्नान करना पड़ता है। खून से नहाने के बाद वो तीन सर सामने रखने पड़ते हैं और उसके बाद कुछ शब्द, कुछ गुप्त मंत्र जो devil bible के अंदर दिए गए हैं उन्हें दोहराना पड़ता है। उसके बाद PAIMON सामने हाजिर हो जाता है और उस इंसान को जो चाहता है वो दे देता है। याद रखना, ये एक बहुत कठिन, बहुत कठिन प्रक्रिया है जिससे बहुत कम लोग ही गुजर पाते हैं। PAIMON को बुलाना बहुत कठिन है, परंतु जो लोग PAIMON को बुला पाते हैं वो जीवन पे, जीवन में ऐसे मुकाम पर पहुंच जाते हैं जहां पर पहुंचना आम इंसान के लिए संभव नहीं है। एक बहुत बड़ा नाम है जिसे मैं लेना नहीं चाहता, परंतु फिर भी मैं लेता हूं क्योंकि मेरे पास ये अधिकार है। तुम्हारा एलोन मस्क भी Illuminati का सदस्य है और PAIMON के कारण ही आज वो जहाँ है वहाँ है। ठीक है, तो जितने भी लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं, PAIMON के बारे में हमने बहुत सारी जानकारी दी है। यदि कोई जानकारी रह गई हो या किसी प्रकार की और उत्सुकता हो तो हमसे पूछ सकते हो। Illuminati के सभी सदस्यों का स्वागत करते हैं हम तांत्रिक दैत्य। इसके बाद एक और वीडियो डलेगी जिसमें हम बताएंगे Illuminati ज्वाइन करने का मार्ग क्या है, किस प्रकार से ज्वाइन किया जा सकता है, इसकी सदस्यता कैसे ली जा सकती है। जय काल भैरव जय।